Embrace the power of knowledge at Sanskriti University, ranked first in most in most promising university in engineering and management in India. Visit www.sanskriti.
हमारे साथ ABVP के राष्ट्रीय महामंत्री Yagywalkya Shukla जी हैं। इनसे हम समझेंगे कि जो राजनीति होती है, छात्र राजनीति, वो कैसे की जाती है, कैसे होती है, चुनाव कैसे होता है, खर्चा कहाँ से आता है जो आमतौर पर पूछा जाता है, और ये शुरू कैसे होती है ये पूरी राजनीति, जो बचपन से ही इसमें इन्वॉल्व होते हैं या यूनिवर्सिटीज़ में आके, इस पर हम विस्तार से बात करेंगे। सर, आपका Dainik Jagran में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत आभार और आपके माध्यम से संपूर्ण देश भर में जो हिंदी पत्रकारिता को समर्थन करते हैं, प्रेम करते हैं, और उसका ही परिणाम है कि आज दुनिया का सर्वाधिक पढ़े जाने वाला अखबार Dainik Jagran है। आप तमाम श्रोता और तमाम दर्शकों को मैं प्रणाम करता हूँ। सवाल इसको मुझे लगता है कि दो भाग में इसका हमें अध्ययन करना पड़ेगा।
हम्म।
देखिए, एक संगठन के रूप में या छात्र सक्रियता के रूप में, जिसे सामान्य तौर पर बोलचाल की भाषा में छात्र राजनीति बोलते हैं, थोड़ी इसकी इतिहास को हम लोग देखेंगे कि देश के अंदर में सबसे पहला student एक्टिविज्म, चूँकि मैं भगवान राम को मानता हूँ, तो पहला student एक्टिविज्म भगवान राम का हम एग्जाम्पल कोट कर सकते हैं कि एक बक्सर बिहार से चल कर के एक शिक्षक अयोध्या में आते हैं और राज्य प्रसाल में जाने के बाद राजा से किसी भी प्रकार की कोई सहायता नहीं मांगते हैं। तुरंत अभी गुरुकुल से तरोताजा होकर के, यानी ज्ञान की गंगा से निकल करके दो युवा राजकुमार आए थे, वो गुरु उनको मांगते कि समाज के ऊपर में यदि कोई संकट है तो उसका प्रैक्टिस करने वाला नौजवान होना चाहिए। और हम सबको मालूम है कि भगवान राम ताड़का सुबाहु का संहार करने के लिए बक्सर आते हैं, यज्ञ इत्यादि की घटना में जिस प्रकार से एक व्यवधान प्रकट करने का प्रयास होता था समाज के एक ऐसी आसुरी शक्ति के द्वारा, student एक्टिविज्म ऐसा ही मिलता जुलता है। आने वाला समय और वर्तमान समय की जो चुनौती है, समस्या है, उससे लड़ने वाला कौन व्यक्ति खड़ा होगा? क्या ये सवाल सत्ता के माध्यम से समा, समाधान के लिए खोजा जाएगा या प्रश्नों का हल सरकारी मशीनरी ने देना है? इसलिए student एक्टिविज्म, छात्र राजनीति जिसको बोलते हैं, ये ABVP के दृष्टिकोण से जो हमने समझने का प्रयास किया है कि छात्रों के बीच में एक ऐसी दृष्टिकोण का निर्माण करना जो अपनी दिशा को समझते हुए नेशन फर्स्ट एटीट्यूड के आधार पर, राष्ट्र प्रथम के भाव के आधार पर, वन लाइफ वन मिशन, अपने जीवन काल के अंदर में एक समस्या के समाधान के रूप में ढूँढने का प्रयास स्वयं से शक्ति, स्वयं के शक्ति के आधार पर, ये student एक्टिविज्म है। ये राजनीति नहीं है। student union इलेक्शन अलग है, चूँकि युवा होने का मतलब यही है कि आप अपनी आसपास की समस्याओं के समाधान देने का प्रयास करने वाला हो। इसलिए इस देश के अंदर में चाहे आज़ादी के आंदोलन हो, चाहे भ्रष्टाचार के खिलाफ इस देश की शक्ति खड़ी हुई, चाहे indira gandhi की जो इमरजेंसी की एक काली गाथा संविधान को मिटाने का प्रयास indira gandhi जी ने पहली बार इस देश के अंदर में किया, इन सभी के खिलाफ की कोई खड़ा हुआ तो student एक्टिविस्ट खड़ा हुए, छात्र राजनीति करने वाले लोग खड़ा हुए, और उसका परिणाम है कि युवा होने का मतलब परिवर्तन का पर्याय है। आज परिवर्तन यानी युवाओं से होना चाहिए, युवा नहीं परिवर्तन करना चाहिए। इस बात का यदि प्रमाण इसलिए आज स्थापित है कि student अपने एक्टिविज्म, अपने कैरियर के बारे में कम, देश के बारे में, समाज के बारे में ज़्यादा सोचने का भाव आज युवाओं ने इस देश के अंदर में पुण्यकाल से, वैदिक काल से, आदिकाल से इसको जिया है, पूर्वजों ने दिया है, हमने उसको लिया है और उसी के आधार पर हम सब लोग आगे बढ़ रहे हैं।
मैं ये चाहूँगा कि ABVP कैसे काम करता है उसको आप बताएं थोड़ा सा।
देखिए, ABVP एक वैचारिक छात्र संगठन है और एक छात्र आंदोलन है।
लेकिन इस पे मैं थोड़ा सा रोकूंगा क्योंकि आरोप लगता है बीजेपी के से जुड़ा हुआ है। अगर आप कह रहे हैं स्वतंत्र संगठन है तो फिर कैसे?
देखिए, ABVP एक वैचारिक छात्र संगठन है और किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से ABVP का कोई एफिलिएशन नहीं है।
अच्छा।
जैसे ABVP के किसी कार्यक्रम में आप जाएंगे तो दो फोटो देखेंगे, एक स्वामी विवेकानंद जी का और एक सरस्वती माता की। हमारे बैनर पर ज्ञानशील एकता है, यानी युवाओं को ज्ञान के प्रकाश के खोज के लिए लगना चाहिए, चरित्र, व्यक्तित्व और चरित्र का निर्माण ठीक करना चाहिए और ऐसे लोगों का समूह होना, ज्ञानशील एकता, जब इकट्ठे हम ऐसे आएंगे जो ज्ञान की खोज में रत है, जिसका चरित्र देश के अंदर में अनुकरणीय है, ऐसे लोगों का समूह जब इकट्ठा होता है तो ज्ञानशील एकता हमारे बैनर के ऊपर में दिखाई देता है। रही बात बीजेपी के साथ में, तो एक बेसिक अंतर समझिए। ABVP का निर्माण हुआ 1948 में, बीजेपी कब आया? भारतीय जनता पार्टी 1980 में बीजेपी का फॉर्मेशन होता है। तो हम किसके student ऑर्गेनाइजेशन है?
हम्म।
ABVP एक स्वतंत्र छात्र संगठन है। कई बार पत्रकारिता के जगत में थोड़ा इसको लोग समझ नहीं पाते हैं कि हम किसी से संबद्ध है, किसी के एफिलेटेड है। हम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अनुषांगिक घटक हैं कि हम एक ऐसी विचार को लेकर चलना चाहते हैं जो पहले से स्थापित विचार है। हमारे पूर्वजों ने उस विचार को लेकर के चलने का प्रयास किया, जिस विचार के आधार पर दुनिया का कल्याण हो, इस बात पर लोगों ने भरोसा करते हुए और कल्याण के लिए लोगों को खड़ा किया। ऐसी आइडियोलॉजी को लेकर चलने वाला राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के एक विचार के आधार पर हम सब लोग काम करते हैं। इसलिए वैचारिक हमारी एक सामंजस्य है।
ABVP किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का कोई विंग नहीं है। हम स्वतंत्र रूप से मुद्दों पर और देशभक्ति के आधार पर युवाओं का निर्माण करते हैं।
वैसे चु-, चुनाव कैसे लड़ते हैं, मतलब यहाँ पर जो चुन-, इलेक्शन होता है वो कैसे कैंपेनिंग करते हैं आप लोग, कौन फंडिंग करता है, सबसे बड़ा सवाल। क्योंकि जब मैं यहाँ आ रहा था डीयू में, इतने बैनर्स, इतने पोस्टर्स दिखे, अलग-अलग संगठन के भी दिखे, सिर्फ आपके ही नहीं, तो उसमें ये समझना चाहूँगा कि ये फंडिंग आती कहाँ से है?
देखिए, ABVP एक कैडर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है। आज पचास लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ पिचासी कार्यकर्ता ABVP के साथ देश भर में जुड़े हुए हैं, जो 2023 का मेंबरशिप है। ABVP कोई चुनाव लड़ने की कोई मशीनरी नहीं है। तीन सौ चौंसठ पैंसठ दिन ABVP कार्यकर्ता student के प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए काम करते हैं कैंपस के अंदर में। हम लगातार विद्यार्थियों के बीच में काम करते हैं। चुनाव में वो कई बार क्या होता है कि मीडिया की नज़र चुनाव में पड़ता है, इसलिए लगता है कि ये सब एक्टिविज्म हो रहा है।
हाँ।
ABVP प्रत्येक दिन प्रत्येक कैंपस में सक्रियता से हम छात्रों के अंदर में व्यक्तित्व निर्माण के लिए, चरित्र निर्माण के लिए और उनके समस्या समाधान के लिए और छात्रों के हर प्रकार के गुणवत्ता विकास के लिए हम कैंपस में काम करते हैं।
हम्म।
नित नूतन काम है हमारा, कोई नया काम नहीं है। चुनाव में वो थोड़ा सोर्स दिखाई देने लगता है कि इस प्रकार का काम हो रहा है।
हम्म।
ABVP तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं। हम प्रत्येक दिन छात्रों के बीच में जाते हैं, उनको वैचारिक रूप से समझाने का प्रयास करते हैं, विचारों के साथ जोड़ने का प्रयास करते हैं, एक्टिविज्म के आधार पर जोड़ने का प्रयास करते हैं और उनके समस्या के ऊपर में हम समाधान करते हुए दिखाई देते हैं। हम कहते नहीं हैं, उनको अनुभव आता है और उसके आधार पर ये जो आप देख रहे हैं बाहर, तो ABVP कैडर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन होने के नाते एक क्राउड कलेक्शन से हर student, यदि मुझे चुनाव लड़ना है तो हमारे फ्रेंड सर्कल है, चलो तुम्हारे नाम से एक बैनर लगा देते हैं, तुम्हारे नाम से कुछ पोस्टर लगा देते हैं, कहीं कोई फंडिंग नहीं है।
हम्म।
ये पूरी समाज आधारित पूरी अर्थव्यवस्था है ABVP की। आपके जैसे लोग, आपके सहयोगी जैसे लोग, समाज के अंदर में जो लोग भी चाहते हैं कि छात्र नेतृत्व को ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग देना है, ऐसे लोग खड़े होते हैं।
हम्म।
कोई अलग से कोई मशीनरी नहीं है चुनाव के लिए। और लगातार देशभक्ति और समाज जागरण और समाज के वेदना संवेदना को समझने वाले नौजवान को खड़ा करने के कारण से आज लगातार उस विचार को एडॉप्ट कर रहे हैं और बड़ी संख्या में भी इस लोग जुड़ रहे हैं। वैसे हम लगातार काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, मैं एक चीज़ समझूंगा कि बार बार जो छात्र नेता हैं अपना चुनाव लड़ते हैं, जीतते हैं, लेकिन जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं या प्राइवेट कॉलेज या गवर्नमेंट कॉलेज, इसमें फ़ीस को लेके, ग्रोथ को लेके, जो students का ग्रोथ होता है या इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके इतना ज़्यादा लार्ज डिफरेंस है। लेकिन मैं ये चीज़ समझ रहा हूँ, इस चीज़ पे भी आप लोग आवाज़ उठाते हैं या नहीं?
ABVP का ये मानना है कि शिक्षा व्यापारीकरण का वस्तु नहीं है और शिक्षा वस्तु तो नहीं, शिक्षा तो वस्तुतः संस्कार है। इसलिए प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में, प्राइवेट यूनिवर्सिटी के अंदर में भी हम काम करते हैं और वहाँ के जो मौलिक और student से रिलेटेड जो इशू है उसको भी हम डील करने का प्रयास करते हैं। उसको भी हम एक समाधान का दिशा देखते हुए प्राइवेट इंस्टीट्यूशन को भी एक दिशा देने का हम प्रयास कर रहे हैं कि आपका काम student से उगा ही नहीं है।
छात्रों को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्टिंग सिस्टम, हैंड होल्डिंग करने की दिशा में, जैसे अन्य यूनिवर्सिटी, दुर्भाग्य से हमारे देश के अंदर में प्राइवेट इंस्टीट्यूशन अभी भी हम कह सकते हैं कि हद तक कंट्रोल में सरकारों के नहीं है। बहुत इसमें मुझे कोई लाग लपेट नहीं और मुझे कोई इस बात का ये भी नहीं है। आज प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में मनमानी है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी के अंदर में ऑटोनॉमी के आधार पर, ऑटोनॉमी के आड़ में कई प्रकार की चीज़ों को संचालित करने का प्रयास हो रहा है। हम सब जागरण का काम करते हैं, जिस दिन समाज और व्यक्ति जाग जाएंगे और उसके पहले हर सरकार, चाहे राज्य की सरकार हो चाहे केंद्र की सरकार हो, अभी ABVP एक अभियान लिया है, परिसर चलो अभियान।
हम्म।
और परिसर चलो अभियान में हमारा दो प्रयास है कि कैंपस में विद्यार्थी को आना चाहिए और विद्यार्थी कैंपस में आएगा तो उसको गुणवत्ता युक्त शिक्षा चाहिए। आज सबसे बड़ी जो संकट है, संकट ये है कि छात्रों को लगता है कि कुछ दिल्ली की बात छोड़ दीजिए, मान लो हम बात करें राजस्थान के अंदर में, हम बात करें मध्य प्रदेश के किसी सुदूरवर्ती गांव के अंदर में, फैसिलिटी नहीं है।
हम्म। हम्म।
जो सुविधाएं मिलनी चाहिए जो दिल्ली में है वो दूसरे जगह पे तो नहीं है।
बिल्कुल।
इस बात से आप अग्री करेंगे।
हम्म।
जो मुंबई में है वो शायद दंतेवाड़ा के अंदर में नहीं होगा। तो आज गुणवत्ता युक्त शिक्षा छात्रों के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है और आज जो अभाव में जो कैंपस है वो छात्रों को आकर्षित करने में विफल हो रहे हैं। तब बच्चे एडमिशन लेने के बाद कोचिंग में जा रहे हैं, क्योंकि उनको भरोसा हो रहा है कि जो कैंपस के टीचर हैं हमको नहीं पढ़ा पाएंगे, इसलिए जो कैरियर में बहुत मुकाम पे नहीं है फिर भी कोचिंग में सक्सेस है, उनके पास student की संख्या ज़्यादा है। इसका मतलब कोचिंग का हम विरोधी हैं ऐसा नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब सरकारों को ये तय करना पड़ेगा कि कैंपस गुणवत्ता का केंद्र बने, छात्रों का इंगेजमेंट के लिए आपको नए तरीके को अपनाने की आवश्यकता है और जो मूलभूत सुविधा है, आज देश भर में ABVP ने एक सर्वे किया, कल्याण छात्रावास जो एस टी एस सी का हॉस्टल्स है, हमने पूरे देश भर में उसके फैसिलिटीज का एक सर्वे किया और सुप्रीम कोर्ट में हमने एक याचिका दायर की विद्यार्थी परिषद ने, और उस याचिका में हमने कहा कि आज जानवरों से बदतर स्थिति है हॉस्टल की।
हम्म।
इसलिए कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिस जो प्रश्न का उत्तर लगातार देने के प्रयास हो रहे हैं। आज फेलोशिप लगातार 2014 के बाद इंक्रीज हुआ है, फेलोशिप की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है, राशि में भी बढ़ोतरी हुई है, हॉस्टल इत्यादि पर भी फोकस हो।
हम्म, हम्म।
लेकिन सवाल यह है कि जितने student आ रहे हैं उनको यदि ठीक से फैसिलिटी नहीं मिलेगा, सुविधाएं उनको ठीक से नहीं दी जाएगी और कैंपस गुणवत्ता का केंद्र नहीं बनेगा, तो लोग प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के प्रति आकर्षित होंगे। और आज हमारा समाज इस बात की सत्यता है कि हर व्यक्ति अफोर्ड नहीं कर सकता महंगी एजुकेशन को।
बिल्कुल।
इसलिए सरकार, चाहे किसी की भी सरकार हो, एक अति संवेदनशील विषय है, ये कोई पॉलिटिकल इशू नहीं है, अति संवेदनशील विषय है।
हम्म, हम्म।
इसलिए सरकार को सचेत होते हुए कैसे प्रत्येक व्यक्ति की विश्वास सरकारी इंस्टीट्यूशन के प्रति बहाल हो। जैसे आज दिल्ली यूनिवर्सिटी पूरे देश भर के student को आकर्षित करता है, हर एक पेरेंट्स के मन में एक जिजी विषय है कि मेरा बच्चा डीयू में पढ़ना चाहिए।
हम्म। हम्म।
क्यों है कि आज दिल्ली यूनिवर्सिटी का चाहे एक्टिविज्म हो, चाहे डूसू का संवेदनशीलता हो, चाहे जिस प्रकार से दिल्ली के अंदर में क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दी जा रही है, ऐसे देश के अंदर में सौ ड्यू जैसे कैंपस बनाने की आवश्यकता है।
बिल्कुल।
तब स्वतः जो आज ऐसे प्राइवेट पार्टनर्स यदि उगाही के लिए आ रहे हैं तो उन पर ताले लगाए जा सकते हैं।
हम्म।
सेवा के लिए यदि आ रहे हैं, कोई अच्छा करना चाहता है तो ऐसा नहीं कि कोई प्राइवेट व्यक्ति तो उसका विरोध ही करिए। कोई व्यक्ति यदि सेवा के भाव से यहाँ के छात्रों को गुणवत्ता युक्त शिक्षा सस्ती दर पर देना चाहता है तो उसका स्वागत होना चाहिए।
हम्म।
ये ABVP उन्नीस सौ पिचासी से हम शिक्षा के व्यापारीकरण के खिलाफ हैं और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में भी हम लगातार संवाद, समन्वय और आवश्यकता के अनुसार संघर्ष करते हुए भी हम सब लोग आज कहीं ना कहीं दिखाई देते हैं।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए, समय हो चुका है। मेरा नाम Brij Dwivedi है, आप लोग देखते रहिए Dainik Jagran. धन्यवाद।